हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? I hope आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो देखिए, अगर आपके पास कोई भी ऐसी मोटी जो फॉर्म पड़ी है तो आप उसका किस तरीके से purse बना सकते हो ब्यूटीफुल सा, तो आप ज़रूर देखिएगा पूरी वीडियो को, बहुत ही पसंद आने वाली है। तो देखिए, ये पैंट वगैरह में जो शर्ट वगैरह में मोटी वाली जो फॉर्म निकलती है वो है। और ये जो मैंने ऊपर वाला कपड़ा लिया है ये है सूट की स्लीव जो अलग से लगी हुई आती हैं, लेकिन लगाना चाहो तो लगा सकते हो, नहीं तो नहीं, वो वाला सिस्टम होता है ना, <laughs> तो वही स्लीव है ये। तो आप कोई भी नॉर्मल कपड़ा ले सकते हो, मतलब ये है, और जो आपके पास हो। और नीचे की साइड में मैंने लगाया है bag जो सामान वगैरह के साथ आते हैं, कपड़े वगैरह के साथ। अब देखिए, आपको चारों तरफ से इसमें सिलाई लगा लेनी है अच्छी तरीके से। और आप ये मत कहना कि हमारी मशीन नहीं चलती है, क्योंकि देखिए मेरी चल रही है तो मैं, मुझको नहीं पता है किसी की चल रही है या नहीं, क्योंकि किसी किसी की नहीं चलती है, ऐसा भी हो जाता है। क्योंकि मेरी जो है यूज होती है डेली की डेली, क्योंकि मैं डेली वीडियो बनाती हूँ और डेली यूज करती हूँ। अब देखिए, हमने सिलाई लगा ली है, बराबर से सब पार्ट को कट कर लिया है जो निकला हुआ था। और जो एक तरफ से जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको भी हम कट कर देते हैं दोनों तरफ से। तो देखिए, ये हमारा पार्ट इस तरीके से हो जाएगा। अब मैं इसकी लंबाई चौड़ाई बता देती हूँ, आप कहोगे कि वो भी नहीं बताई अभी। तो देखिए, साढ़े सोलह इंच इसकी लंबाई है और जो बीच में से थोड़ा सा चौड़ा है पार्ट, तो देखिए साढ़े सात इंच इधर से है और ये यहाँ से है करीब पौने छः इंच। तो ये जैसे पार्ट था उतना ही मैंने ले लिया है, इसमें से ना कोई इधर से कट किया है ना ही बढ़ाया है। तो जैसे कपड़ा था उसी तरीके से मैं इस purse को बनाने वाली हूँ। अब देखिए, हमने ले लिया चैन, चैन को हमने लगा लिया है, पीछे से एक और सिलाई लगा रही हूँ। अब इसी तरीके से दूसरी साइड भी आपको सिल लेना है। तो यहाँ पर मैं सिलाई लगा दूँगी और देखिए ऊपर से हम एक और सिलाई लगा लेंगे। अब देखिए, मैंने ली है एक लेस का टुकड़ा जो कि ब्लाउज में से बचा हुआ है। अगर आपके पास लेस ना हो तो कोई भी डिफरेंट आप कपड़ा लेके लेस की तरह यूज कर सकते हो।
अब हम इसे कट कर देंगे जो एक्स्ट्रा है दोनों साइड से। अब डाल देते हैं हम इसमें रनर। तो देखिए रनर डाल दिया, अब इसको हम सीधा कर देंगे। तो सीधा भी कर दिया है हमने, मतलब उल्टा, सॉरी <laughs> उल्टा। और देखिए मैंने एक स्ट्रिप ली है मार्केट वाली, एक इंच चौड़ी वाली स्ट्रिप है, ये बैग की ही है। ये मैंने 45 इंच लंबी ली है क्योंकि हम बनाने वाले हैं स्लिंग purse. और अगर आपको हैंड purse banana है तो आप अपने हिसाब से ले सकते हो, बना सकते हो इसको। अब देखिए एक इंच करीब मैंने इस तरीके से कप जो हमारा चैन वाला पार्ट है उसको ऊपर से थोड़ा सा नीचे लेते हुए एक इंच करीब इस तरीके से सेट कर दिया है। अब दूसरे हिस्से को भी हम तनी को दूसरे हिस्से में भी सेट कर देंगे, उतना ही लेते हुए। बराबर आना चाहिए दोनों साइड से, नहीं तो थोड़ा सा भद्दा लगेगा ना, इसीलिए। तो देखिए मैं आलपिन से इसको सेट कर देती हूँ। अब हम इसमें लगा देंगे सिलाई दोनों साइड में। तो आप पाइपिंग लगाना चाहो अंदर की साइड में तो पाइपिंग लगा सकते हो, नहीं तो ऐसे भी सिलाई लग जाएगी। तो ये वाटर प्रूफ वाली फॉर्म नहीं है, इस नॉर्मल जो आती है फॉर्म वो वाली है, लेकिन मोटी है थोड़ी सी। तो देखिए दोनों तरफ से मैंने सिलाई लगा दी है। अब इसको मैं सीधा कर लेती हूँ। तो देखिए सीधा करके कुछ इस तरीके से इसका डिज़ाइन आया, बहुत ही खूबसूरत सा बना है purse. इसका कलर भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और जैसे हमारा कपड़ा था उसी हिसाब से मैंने इसको निकाला है, इसमें से ना ज़्यादा कट किया है ना ही जॉइंट किया है कोई भी पार्ट। एक ही पीस से आप बना सकते हो बहुत ही खूबसूरत सा purse. सो गाइज अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Bye bye.